आज की इस वीडियो में बात करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन के बारे में जिसका नाम है gentamicin. इंपॉर्टेंट क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि इस मेडिसिन का उपयोग एक दो बीमारी नहीं बल्कि पंद्रह से भी ज़्यादा बीमारियों में इसका यूज़ किया जाता है। इस वीडियो में आप जानेंगे gentamicin की कैटेगरी, सभी यूजेज यानी कि किस किस बीमारियों में इसे दिया जाता है, साथ ही इसके डोज यानी कि कितनी मात्रा में या कितनी एम जी में मरीज़ को दिया जाता है, साथ ही gentamicin लेने के बाद आपको क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं इसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका दोस्त राहुल गुप्ता और स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel medicine with Rahul में। तो आइए देखते हैं और जानते हैं gentamicin के बारे में। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इधर gentamicin injection चालीस एम जी ये gentamicin है और gentamicin की कैटेगरी होती है aminoglycoside antibiotic, aminoglycoside antibiotics ये इस कैटेगरी में आता है। नीचे लिखा है इधर it works by killing bacteria और प्रिवेंट their growth, यानी कि यह जो मेडिसिन होती है या यह जो antibiotic होती है यह बैक्टीरिया को मार कर या उसकी वृद्धि को रोक कर काम करती है, यानी कि ये एंटीबायोटिक्स बैक्टीरिया को किल कर देती है या उसकी ग्रोथ को रोक देती है। आगे इसमें लिखा है gentamicin injection is used to treat serious bacterial infection in many different part of the body, यानी कि gentamicin injection का उपयोग शरीर के अलग अलग हिस्सों में गंभीर जीवाणु संक्रमण के इलाज के लिए किया जाता है। यानी कि जो gentamicin injection है इसका यूज़ हमारे बॉडी के अलग अलग पार्ट होते हैं, उसमें कई सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाते हैं या कोई भी बीमारियां हो जाती हैं तो उसके लिए भी हम gentamicin का यूज़ करते हैं। बीमारियां कौन कौन सी हैं और कौन कौन से बैक्टीरिया हैं इसके बारे में बस हम आगे बात करने वाले हैं, तो आइए बढ़ते हैं आगे वीडियो में। तो सबसे पहले बात करें कि gentamicin किन किन बैक्टीरिया को ख़त्म करता है। तो gentamicin के यूज़ में जो बैक्टीरिया नीचे लिखी गई हैं इसमें है E coli, Serratia, pneumonia, Pseudomonas, Staphylococcal proteus, Staphylococcus aureus, beta haemolytic streptococci. ये सभी जो बैक्टीरिया होती हैं ये सभी ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होती हैं। बैक्टीरिया दो टाइप्स की होती है, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया और ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया। तो ये जो सभी बैक्टीरिया हैं ये सभी ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होती हैं और gentamicin इन सभी बैक्टीरिया को या तो किल कर देगा या तो उसकी ग्रोथ को रोक देगा। बैक्टीरियल इन्फेक्शन या बैक्टीरिया को मारने के अलावा इसका और भी कई काम है, जैसे कि इसका use bone and joint infection में होता है, यानी कि हड्डियों और जोड़ों के संक्रमण में। हड्डियों की बीमारी जैसे कि ऑस्टियोआर्थराइटिस, ऑस्टियोमाइलाइटिस एक्सेट्रा, ये सब हड्डियों की बीमारियां हैं। अगली बीमारी जिसमें gentamicin को दिया जाता है वो है रिस्पायरेटरी इन्फेक्शन, यानी कि श्वसन संक्रमण, यानी कि जो श्वास नली होती है हमारी या रिस्पायरेटरी सिस्टम होती है उससे रिलेटेड कोई भी बीमारी, जैसे कि यहाँ पर लिखा है lung infection, pneumonia, tonsillitis, rhinitis जैसी बीमारियों में gentamicin का यूज़ किया जाता है।
अगला इसमें एब्डोमेन इन्फेक्शन यानी कि पेट के संक्रमण। एग्जाम्पल में बात करें तो अपेंडिसाइटिस, डाइवर्टिकुलाइटिस और एब्डोमिनल ट्रामा। अपेंडिसाइटिस मतलब कि अपेंडिक्स में इन्फेक्शन होता है और ये एब्डोमिनल ट्रामा का मतलब अगर एक्सीडेंट हो जाता है या कोई भी पेट में कस के मार दे तो उसके बाद पेट के अंदर घाव बन जाते हैं, तो उसको ठीक करने के लिए gentamicin का यूज़ किया जाता है। आगे किडनी इन्फेक्शन यानी कि किडनी के संक्रमण में एग्जाम्पल में यू टी आई यानी कि यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन यानी कि पेशाब की नली में इन्फेक्शन है तो उसके लिए gentamicin का यूज़ करते हैं। साथ ही gentamicin का यूज़ पाइलोनेफ्राइटिस में होता है। अगले पीस पे चलें तो इधर इसमें यूज़ में है ब्लड इन्फेक्शन यानी कि रक्त के संक्रमण। ब्लड इन्फेक्शन में एक बीमारी होती है सेप्सिस, जिसको ठीक करने के लिए gentamicin यूज़ किया जाता है। साथ ही इसका यूज स्किन इन्फेक्शन में यानी कि त्वचा के संक्रमण में, एग्जाम्पल में एक्जिमा, सोरियोसिस यानी कि जो स्किन से संबंधित बीमारी होती है उसको ठीक करने के लिए हम gentamicin का यूज़ करते हैं। अगला इसमें मेनिनजाइटिस। मेनिनजाइटिस मतलब कि इधर लिखा है infection of the membrane that surround the brain and spinal cord, यानी कि जो हमारी ब्रेन होती है और स्पाइनल कॉर्ड होती है उसके जो मेम्ब्रेन होती है जिससे उसकी कवरिंग होती है उसमें अगर इन्फेक्शन हो जाता है तो उसको भी ठीक करने के लिए हम gentamicin injection का यूज़ करते हैं। तो ये सभी इसके यूज़ हैं। नॉर्मल बीमारी होने पर gentamicin आप सिंपल दे सकते हैं। अगर बीमारी बड़ी या गंभीर है तो उसके लिए डॉक्टर gentamicin के साथ एक और एंटीबायोटिक्स जैसे कि सेफ्ट्रियाक्सोन, सेफुरोक्सिम, सेफोटॉक्सिन एक्सेट्रा चलाते हैं, यानी कि दो दो एंटीबायोटिक्स एक साथ चलाते हैं। आगे बात करें gentamicin injection के डोज के बारे में। डोज का निर्धारण हम पेशेंट के उम्र, वजन और जेंडर को देखकर निर्धारित करते हैं। बच्चों का डोज कम होता है और एडल्ट्स का डोज अधिक होता है। नॉर्मली बात करें तो साठ के जी बॉडी वेट में अस्सी एम जी दिया जाता है, मतलब कि साठ के जी का कोई पेशेंट है तो उसको नॉर्मली हम अस्सी एम जी एक बार में दे सकते हैं। आप इसके इंजेक्शन को डायरेक्ट when में भी दे सकते हैं या इंट्रामस्कुलर यानी कि मांसपेशियों में भी लगा सकते हैं। आप gentamicin को सौ या दो सौ एम एल नॉर्मल सलाइन या डी फाइव में मिक्स करके भी फ्लूइड के रूप में चढ़ा सकते हैं। आगे बढ़े वीडियो में और बात करें साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में, तो उससे पहले अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम इस चैनल पर मेडिसिन और मेडिकल से संबंधित सभी प्रकार की वीडियोस लाते रहते हैं, तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, उसके लिए आप सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बात करें साइड इफ़ेक्ट्स की, तो साइड इफ़ेक्ट्स में मेडिसिन लेने के बाद किडनी डैमेज, रीनल फेल्यूर जैसी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। आगे इसके साइड इफ़ेक्ट्स में वर्टिगो, लॉस ऑफ बैलेंस यानी कि चक्कर आना, सीधा खड़ा न हो पाना, अपना बैलेंस शरीर का नहीं बना पाना, इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हैं। अगला साइड इफ़ेक्ट्स में कुछ स्किन एलर्जिक रिएक्शन यानी कि स्किन के ऊपर कुछ भी एलर्जिक रिएक्शन हो सकते हैं इसका ज़्यादा यूज़ करने से। तो ये कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हैं। खैर साइड इफ़ेक्ट्स सबको नहीं होते हैं, कुछ ही कुछ लोगों को होते हैं, फिर भी आप इस मेडिसिन को बिना डॉक्टर की सलाह से न लें। तो बस ये रही आज की इन्फॉर्मेशन, और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वही एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो बस मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।